हेलो दोस्तों, Intelecto डॉट इन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है और मैं आशा करता हूं कि अब आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और लगातार अपनी तैयारी को बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक की जो सीरीज चलाई गई है आज उसके अंतर्गत ये आपकी तीसरी क्लास है और इस क्लास में हम लोग भारत की सभी वन्य जीव संरक्षण परियोजनाओं पर चर्चा करने वाले हैं। वन्य जीव संरक्षण परियोजनाओं से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपने विभिन्न परीक्षाओं में लगातार प्रश्न पूछता है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर इस टॉपिक से क्या-क्या पूछा जा सकता है, ठीक है। और थोड़ा सा प्रश्नों का हम लोग पैटर्न भी देख लेते हैं और फिर सारी वन्यजीव संरक्षण परियोजनाओं पर बात कर लेते हैं। तो कोई भी वन्यजीव संरक्षण परियोजना होगी तो उसका स्थापना वर्ष पूछा जा सकता है, कहाँ से उसको स्टार्ट किया गया ये पूछा जा सकता है, ठीक है, किसके नेतृत्व में स्टार्ट किया गया अगर कोई व्यक्ति होगा तो वो पूछा जा सकता है, ठीक है। बाद बाकी कोई भी जीव है तो उसका एक दिवस होता है, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, विश्व हाथी दिवस, विश्व शेर दिवस, ये पूछा जा सकता है। जो जानवर है उसका आवास पूछा जा सकता है कि वो कहाँ रहता है, ठीक है। और बाघों और हाथियों के संदर्भ में इस तरीके की चीजें पूछी जाती हैं कि ये किन राज्यों में सर्वाधिक पाए जाते हैं, ठीक है। इस तरीके की जो चीजें हैं यहाँ से पूछी जा सकती हैं। बाद बाकी अगर प्रश्नों के पैटर्न की हम लोग बात करें तो मैं आपको बताता हूं, एक तो यहाँ पर वन लाइनर क्वेश्चन सीधा पूछा जा सकता है किसी भी फैक्ट को लेकर, या फिर यहाँ से मिलान वाला क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जहां पर क्या हो सकता है कि वन्यजीव संरक्षण परियोजना को एक तरफ दे दिया जाए और दूसरी तरफ उनका आरंभ वर्ष जो है वो दे दिया जाए, इस तरीके से पूछ लेगा, ठीक है। या तो कोई जीव दे देगा, ठीक है, और उनका आवास पूछ लेगा। इन चीजों की भी चर्चा हम लोग यहाँ पर करेंगे जो जो प्रमुख हैं, ठीक है। जैसे थामिन है, हंगुल मृग है, तो ये एक पर्टिकुलर स्थान पर ही पाए जाते हैं, जैसे कि लाल पांडा है। तो ये सारे जो विचित्र प्रकार के जीव हैं ये एक विभिन्न आवास में ही, यानी कि एक विभिन्न स्थान पर ही पाए जाते हैं, तो ये पूछा जा सकता है। तो इस तरीके के प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। तो आप लोग बिल्कुल अलर्ट हो जाइए। अब क्लास को मैं स्टार्ट कर रहा हूं यहाँ पर, और एक एक फैक्ट को बहुत अच्छी तरीके से देखने का प्रयास कीजिए। तो पहला है बाघ परियोजना, यहाँ से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बाघ जो परियोजना है इसे projecttiger भी कहते हैं। कब स्टार्ट किया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर में। बहुत बार पूछा जा चुका है, बाघ परियोजना 1973 में स्टार्ट की गई थी। कहां से? कार्बेट नेशनल पार्क, जो कि कहां पर है? उत्तराखंड में। ठीक है, और जो ये बाघ परियोजना थी ये कैलाश सांखला के नेतृत्व में स्टार्ट की गई थी और कैलाश सांखला को tiger मैन ऑफ India भी कहा जाता है। ठीक है, तो बाघ परियोजना 1973 में स्टार्ट हुई, कहां से? उत्तराखंड के कॉर्बेट नेशनल पार्क से। किसके नेतृत्व में? कैलाश सांखला के नेतृत्व में। और कैलाश सांखला को tiger मैन ऑफ India कहा जाता है। सभी चीजें यहां से पूछी जा चुकी हैं। ठीक है, बाद बाकी बाघों के संरक्षण के लिए वैश्विक स्तर पर एक फोरम की भी स्थापना की गई है, जो कि है ग्लोबल tiger फोरम। ठीक है, और जहां पर भी बाघ पाए जाते हैं उन देशों के द्वारा इस फोरम को स्थापित किया गया है। और इसका गठन कब किया गया था? 1993 में। कहां पर? नई दिल्ली में। ठीक है, याद रखना, बहुत बार पूछा जा चुका है। ग्लोबल tiger फोरम वैश्विक स्तर पर बाघों के संरक्षण के लिए स्थापित एक अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय निकाय है। इसकी स्थापना 1993 में नई दिल्ली में की गई थी और उन्नीस सौ सत्तानवे में यह एक स्वतंत्र संगठन बना। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुख्यालय इसका भारत के नई दिल्ली में है। ठीक है, ग्लोबल tiger फोरम से खूब प्रश्न बने हैं, यूपीएससी भी पूछता है, UPPCS तो बहुत बार पूछ चुका है, तो इसको अच्छी तरीके से देख लेना। मुख्यालय कहाँ पर है, स्थापना कब हुई और कब इसने स्वतंत्र संगठन के रूप में कार्य स्थापित किया। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की बात करें तो ये आपका 29 जुलाई को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। उसके बाद बाघों की सर्वाधिक संख्या की बात करें, 2022 में बाघ जनगणना रिपोर्ट आई थी, तो उसके आधार पर बाघों की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश में है और उसके बाद है कहाँ पर? कर्नाटक में और फिर उत्तराखंड में। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं, सबसे ज़्यादा वहाँ पर बाघ रिजर्व भी हैं, इसलिए मध्य प्रदेश को tiger स्टेट भी कहते हैं। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है कि बाघों की सर्वाधिक संख्या मध्य प्रदेश में है, इसीलिए मध्य प्रदेश को tiger स्टेट का दर्जा दिया जाता है।
उत्तर प्रदेश की बात करें तो जो लेटेस्ट बाघ गणना रिपोर्ट है 2022 में जो प्रकाशित की गई थी, उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में 205 बाघ हैं और निरंतर बाघों की आबादी में उत्तर प्रदेश में वृद्धि हो रही है। और आपको पता होना चाहिए कि उत्तर प्रदेश में कुल चार टाइगर रिजर्व हैं। तो टाइगर रिजर्व की जो वीडियो है वो हम लोग अलग से बनाएंगे, उसमें पूरे देश के टाइगर रिजर्व को हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो ये बात हो गई बाघ परियोजना और जो उनसे संबंधित अन्य तथ्य पूछे जा सकते हैं। एक एक फैक्ट को बहुत अच्छी तरीके से देखते चलिए और अगर आप इस यानी कि प्रोग्राम को लगातार देखते रहेंगे तो आप यकीन मानिए सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके मुट्ठी में होंगे और बड़ी ही आसानी से आप प्रारंभिक परीक्षा की बाधा को पार कर पाएंगे। तो बाघ परियोजना के बाद अब हम लोग बात करते हैं हाथी परियोजना के बारे में। तो हाथी परियोजना यानी कि जो प्रोजेक्ट एलिफेंट है उसे उन्नीस सौ बानवे में झारखंड के सिंहभूमि जिले से स्टार्ट किया गया था। हाथी परियोजना को उन्नीस सौ बानवे में झारखंड के सिंहभूमि जिले से स्टार्ट किया गया था। बाद बाकी अगर हम लोग हाथी के संदर्भ में अन्य कथन देखें तो देश में जो प्रथम हाथी पुनर्वास केंद्र है उसे केरल के कोत्तूर में स्थापित किया गया था। बहुत बार इसको पूछा जा चुका है पर्यावरण के अंतर्गत कि देश में प्रथम हाथी पुनर्वास केंद्र कहां पर स्थापित किया गया था? केरल के कोत्तूर में। अब भारत में अगर हाथियों की संख्या की बात की जाए तो हाथियों की सर्वाधिक संख्या कर्नाटक में पाई जाती है, उसके बाद असम का स्थान है और फिर स्थान है किसका? केरल का। बाद बाकी हाथियों के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण कथन ये है कि 2010 में भारत सरकार के द्वारा हाथी को राष्ट्रीय विरासत पशु घोषित किया जा चुका है। ठीक है, तो राष्ट्रीय विरासत पशु जो है वो हाथी को घोषित किया गया और किस वर्ष? 2010 में। बाद बाकी विश्व हाथी दिवस की बात करें तो ये 12 अगस्त को मनाया जाता है। आगे हम लोग देखें तो गेंडा परियोजना, यहां से भी खूब क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गेंडा परियोजना जो है वो उन्नीस सौ में आरंभ की गई थी। ठीक है, अब गेंडा परियोजना या फिर गेंडाओं के संदर्भ में अन्य तथ्यों की बात करें तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो एक सींग वाला गेंडा है वो भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में, राज्य के नाम याद कर लीजिए क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो जो एक सींग वाले गेंडे होते हैं वो भारत के पूर्वोत्तर राज्यों जैसे कि असम, पश्चिम बंगाल और जो नेपाल के तराई वाले संरक्षित इलाके हैं, जो शिवालिक के नीचे वाली जो तलहटी है शिवालिक की, वहां पर ये एक सींग वाले गेंडे पाए जाते हैं। बाद बाकी असम का जो काजीरंगा अभ्यारण्य है, ये तो आप सभी को पता होगा कि ये एक सींग वाले गेंडों का प्राकृतिक आवास है और एक सींग वाले गेंडों की सर्वाधिक संख्या इसी काजीरंगा अभ्यारण्य में पाई जाती है। काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ पर है? असम में। बाद बाकी जितने भी भारत के अभ्यारण्य है, बाघ रिजर्व है, राष्ट्रीय उद्यान है, पक्षी अभ्यारण्य है, इन सब की बात हम लोग एक अलग वीडियो में करेंगे क्योंकि वहां से भी खूब क्वेश्चन बनते हैं। उसके बाद वैश्विक स्तर पर बात करें तो एक सींग वाले गेंडों की सर्वाधिक संख्या अपने देश भारत में ही पाई जाती है, ये बात भी याद रखना। बात बाकी आपने देखा होगा कि जो एक सींग वाले गेंडे हैं वो लगातार उनका शिकार किया जाता है और इसीलिए उनकी संख्या कम हो रही है। तो आखिर क्यों उनका शिकार किया जाता है, इस चीज को भी समझ लीजिए, क्योंकि जो एक सींग वाला गेंडा होता है उसके सींग के द्वारा कामोत्तेजक जो औषधियां होती हैं वो बनाई जाती हैं, इसीलिए उसके सींग की मांग अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बहुत ज़्यादा होती है। इसी कारण एक सींग वाले जो गेंडे होते हैं उनका शिकार किया जाता है। ठीक है, बाद बाकी विश्व गेंडा दिवस की बात करें तो ये 22 सितंबर को मनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद देखो हंगुल परियोजना। हंगुल एक प्रकार का हिरण टाइप का होता है। ठीक है, तो हंगुल परियोजना की बात करें, इसे 1970 में प्रारंभ किया गया था। कहां से? जम्मू कश्मीर के दाचीगाम अभ्यारण्य से। ठीक है, तो हंगुल जो परियोजना है उसे 1970 में जम्मू कश्मीर के दाचीगाम अभ्यारण्य से प्रारंभ किया गया था। हंगुल ये कश्मीर में पाई जाने वाली एक लाल हिरण, जिसे रेंडियर हिरण भी कहते हैं, की एक नस्ल यानी कि प्रजाति है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि हंगुल एक हिरन की प्रजाति है, तो ये कैसी लाल हिरन की प्रजाति है जिसे रेंडियर हिरन भी कहते हैं।
हंगुल को कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं, ये ध्यान रखना, हंगुल मृग को कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं। बाद बाकी जो ये हंगुल है ये जम्मू कश्मीर का राज्य पशु भी है। प्रत्येक राज्य का एक राजकीय पशु होता है, तो जो जम्मू कश्मीर का जो राज्य पशु या राजकीय पशु है वो ये हंगुल ही है। और जम्मू कश्मीर का जो ये दाचीगामा अभ्यारण्य है वो इस हंगुल मृग का एकमात्र निवास स्थान है। तो जहां पर ये पर्टिकुलर निवास स्थान दिखाया जा रहा है, क्योंकि बाघ तो मान के चलो भारत के सभी राज्यों में है, ठीक है, लेकिन कुछ जीव जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, हंगुल, थामिन, लाल पांडा, ये कुछ विशिष्ट स्थानों पर ही पाए जाते हैं। तो उनमें से ये हंगुल एक है जो जम्मू कश्मीर के दाचीगामा अभ्यारण्य में ही पाया जाता है, ठीक है। उसके बाद थामिन की बात करें, ये भी एक प्रकार का मृग है और थामिन जो परियोजना है वो 1977 में मणिपुर के केबुल लामजाओ अभ्यारण्य से आरंभ की गई थी। थामिन परियोजना 1977 में मणिपुर के केबुल लामजाओ अभ्यारण्य से प्रारंभ की गई थी। थामिन की बात करें तो इसे नाचने वाला मृग भी कहा जाता है। ये अपनी टांगों पर उछलता रहता है, कभी आप इसकी वीडियो देखना, तो इसे नाचने वाला मृग कहा जाता है। और ये कहाँ पर पाया जाता है विशिष्ट रूप से, तो मणिपुर के केबुल लामजाओ अभ्यारण्य में। और केबुल लामजाओ जो अभ्यारण्य है वो कहाँ पर है, वो मणिपुर की लोकटक झील में पाया जाता है, ठीक है। और ये एक तैरता हुआ अभ्यारण्य है, ये आपको ध्यान रखना है। तो बात यहाँ पर हंगुल की हो गई, थामिन की हो गई। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो घड़ियाल की बात करते हैं, घड़ियाल और मगरमच्छ परियोजना। तो घड़ियाल या फिर मगरमच्छ जो परियोजना है वो 1975 में उड़ीसा के टिकरपाड़ा से स्टार्ट की गई थी। घड़ियाल परियोजना 1975 में उड़ीसा के टिकरपाड़ा से स्टार्ट की गई थी। बाद बाकी एक क्वेश्चन खूब पूछा जाता है कि कहाँ पर भारत में सर्वाधिक घड़ियाल पाए जाते हैं, तो जो चंबल नदी है, ठीक है, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश और राजस्थान के त्रिबिंदु पर जो ये नदी बहती है, इसमें सर्वाधिक घड़ियाल पाए जाते हैं, ठीक है। तो याद रखना, भारत में चंबल नदी में सर्वाधिक घड़ियाल पाए जाते हैं। बाद बाकी एक फैक्ट उत्तर प्रदेश विशेष के संदर्भ में याद कर लीजिए, ये यूपी ट्रिपल एस सी में शायद पूछा गया था। तो लखनऊ में कुकरैल घड़ियाल पुनर्वास व प्रजनन केंद्र की स्थापना 1975 में की गई थी। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कुकरैल घड़ियाल पुनर्वास व प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है, लखनऊ में। अब यहाँ पर आप देखेंगे कुकरैल में तो एक Wildlife safari का भी यहाँ पर निर्माण किया जा रहा है। ठीक है, तो ये जो घड़ियाल पुनर्वास और प्रजनन केंद्र है ये 1975 में स्थापित किया गया था। उसके बाद गिर सिंह परियोजना की बात करें तो गिर सिंह, सिंह मतलब शेर, तो जो गिर में रहने वाले शेर हैं उनके संरक्षण हेतु जो परियोजना स्टार्ट की गई थी वो 1972 में गुजरात के जूनागढ़ से, ठीक है, कहाँ से प्रारंभ की गई थी? गुजरात के जूनागढ़ से, और डेट याद कर लीजिए 1972 में। बाद बाकी जो गिर वन राष्ट्रीय उद्यान है ये एशियाई शेरों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। गिर वन राष्ट्रीय उद्यान ये गुजरात के जूनागढ़ में ही है और ये एशियाई शेरों के लिए विश्व प्रसिद्ध है। और दक्षिण अफ्रीका के बाद गिर वन राष्ट्रीय उद्यान एकमात्र ऐसा स्थान है जहां शेरों को अपने प्राकृतिक आवास में रहते हुए देखा जा सकता है। तो आपको ये फैक्ट बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रख लेना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है या फिर किसी क्वेश्चन में कथन में दे देता है, तो आपको ध्यान रखना है कि दक्षिण अफ्रीका के बाद शेरों को अगर अपने प्राकृतिक आवास में देखा जा सकता है तो वो स्थान कहाँ पर है? गिर वन राष्ट्रीय उद्यान गुजरात के जूनागढ़ में। बाद बाकी विश्व शेर दिवस की बात करें तो ये 10 अगस्त को मनाया जाता है। उसके बाद गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट, खूब क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं। तो गिद्ध संरक्षण प्रोजेक्ट की बात करें, इसे 2006 में आरंभ किया गया था। बाद बाकी भारत में एक व्यापक स्तर पर गिद्धों की आबादी में कमी आई है, उसका कारण है जानवरों को दी जाने वाली एक दर्द निवारक दवा जिसका नाम है डिक्लोफिनेक। और क्या होता था कि ये जानवर डिक्लोफिनेक खाते थे, ठीक है, और मान के चलो इन जानवरों में कोई मर गया तो उनको खाते थे कौन? गिद्ध। तो गिद्धों में ये डिक्लोफिनेक पहुंच जाती थी और इससे गिद्धों की जो किडनी होती थी उस पर विपरीत प्रभाव पड़ता था और गिद्ध की मृत्यु हो जाती थी। इसीलिए गिद्धों की संख्या में भारी गिरावट का कारण एक जानवरों को दी जाने वाली दर्द निवारक दवा है जिसका नाम डिक्लोफिनेक है। तो डिक्लोफिनेक का नाम आप लोग बिल्कुल रट लीजिए, बहुत बार पूछा जाता है। उसके बाद देश का पहला गिद्ध संरक्षण जो केंद्र है वो पिंजौर हरियाणा में स्थापित किया गया है, बहुत बार पूछा जा चुका है। देश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र कहां पर स्थापित किया गया? पिंजौर हरियाणा में। उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र की बात करें तो ये महराजगंज गोरखपुर में, ठीक है, सॉरी महाराजा महाराजगंज गोरखपुर में स्थापित किया गया।
तो भारत में सबसे पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र हरियाणा के पिंजौर में और उत्तर प्रदेश में पहला गिद्ध संरक्षण केंद्र गोरखपुर के महाराजगंज में, ठीक है। तो ये बात हो गई गिद्ध प्रोजेक्ट की। उसके बाद कस्तूरी मृग परियोजना, कस्तूरी भी एक प्रकार का हिरन होता है। तो इसके आरंभ की बात करें, इसे 1970 के दशक में, आप मान के चलिए 1970 में इसे स्टार्ट किया गया था। कहाँ से? उत्तराखंड के केदारनाथ अभ्यारण्य से। उत्तराखंड में जो केदारनाथ अभ्यारण्य है उसमें 1970 में कस्तूरी मृग परियोजना को स्टार्ट किया गया था। बाद बाकी कस्तूरी मृग की अगर हम लोग आवास की बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश की चंबा घाटी से सिक्किम तक फैले हुए हैं। तो कस्तूरी मृग हिमाचल प्रदेश की जो चंबा घाटी है और फिर उसके बाद ये सिक्किम तक फैले हुए हैं, ठीक है, <clears throat> यानी कि हिमालय वाले क्षेत्र में। बाद बाकी जो कस्तूरी होती है वो केवल नर मृग में ही पाई जाती है। कस्तूरी ये दवा के काम भी आती है और इसमें एक बहुत अच्छी खुशबू भी होती है, तो इत्र बनाने के काम में इसका प्रयोग किया जाता है। बाद बाकी औषधि निर्माण में कस्तूरी का प्रयोग किया जाता है। तो जो ये कस्तूरी होती है वो केवल नर मृग में ही पाई जाती है। बाद बाकी अगर कस्तूरी के रासायनिक नाम की बात करें, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कस्तूरी का जो रासायनिक नाम है वो है मिथाइल ट्राइक्लोरोपेंटाडेकोनॉल। याद कर लीजिए, कस्तूरी मृग में जो कस्तूरी पाई जाती है उसका जो रासायनिक नाम है वो है मिथाइल ट्राइक्लोरोपेंटाडेकोनॉल, ठीक है। बाद बाकी कस्तूरी के औषधीय व प्रसाधन महत्व के कारण बड़े पैमानों पर इन मृगों का अवैध शिकार होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, कस्तूरी से औषधियाँ भी बनती हैं और जो सौंदर्य प्रसाधन की चीज़ें होती हैं वो भी बनती हैं, सेंट भी बनते हैं। तो इन सभी के चलते इन कस्तूरी मृगों का बहुत ज़्यादा अवैध शिकार होता है। तो ये बात हो गई कस्तूरी मृग की। उसके बाद हम लोग बात करते हैं कछुआ संरक्षण परियोजना पर। तो इसका आरंभ 1975 में उड़ीसा के कटक जिले में स्थित भीतरकनिका अभ्यारण्य से हुआ था। तो कछुआ संरक्षण परियोजना है वो 1975 में उड़ीसा के कटक जिले में स्थित भीतरकनिका अभ्यारण्य से आरंभ की गई थी। बाद बाकी एक फैक्ट यहाँ पर ये है कि जो ये कछुआ संरक्षण परियोजना है ये ओलिव रिडले कछुओं के लिए आरंभ की गई थी। ये एक कछुओं की बहुत ही प्रसिद्ध प्रजाति है, नाम है ओलिव रिडले। इसी के लिए कछुआ संरक्षण परियोजना स्टार्ट की गई थी। और ये जो ओलिव रिडले कछुए हैं इनके संदर्भ में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि जो ये ओलिव रिडले कछुए हैं ये हजारों किलोमीटर की यात्रा कर उड़ीसा के गंजम तट पर अंडे देने आते हैं। ठीक है, तो उड़ीसा के गंजम तट का नाम याद रखना, यहाँ पर ओलिव रिडले कछुए हजारों किलोमीटर की यात्रा करके अंडे देने आते हैं। बाद बाकी विश्व कछुआ दिवस की अगर हम लोग बात करें तो इसे 23 मई को मनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद अगला जो है वो हिम तेंदुआ परियोजना है। तो इनके संरक्षण हेतु जो परियोजना है वो 2009 में स्टार्ट की गई थी। बाद बाकी अब हिम तेंदुओं के आवास की अगर हम लोग बात करें, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो जो हिम तेंदुआ है, हिम जैसा कि नाम ही है, तो जहाँ पर बर्फ होगी वहां पर हिम तेंदुए पाए जाएंगे। तो बर्फ कहाँ पर होगी? देखो जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। तो हिमालय का जो भाग है वहां पर ही ये हिम तेंदुए पाए जाते हैं। राज्यों के नाम याद करिए, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। बात बाकी हिम तेंदुओं को पहाड़ों का भूत भी कहा जाता है, तो ये फैक्ट याद रखना, हिम तेंदुओं को पहाड़ों का भूत भी कहा जाता है। बात बाकी अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस है वो मनाया जाता है 3 मई को। ठीक है, तो ये बात हो गई आपकी हिम तेंदुओं के बारे में। उसके बाद बात करते हैं हम लोग लाल पांडा परियोजना की। तो लाल पांडा आपने देखा ही होगा, एक छोटा सा गोल मटोल भालू जैसा होता है। तो ये 1996 में लाल पांडा परियोजना स्टार्ट की गई थी। और इसके आवास की बात करें, अच्छे से देख लीजिए, UPPCS पूछ चुका है। तो लाल पांडा जो है मुख्यतः भारत के चार राज्यों, चार राज्य कौन कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम और पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। तो लाल पांडा भारत के चार राज्यों में, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, सिक्किम और पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। बात बाकी लाल पांडा को दो अन्य नाम भी दिए गए हैं, वैसे इसके दो तीन नाम और हैं, लेकिन जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है वो है फायर फॉक्स, ठीक है, और दूसरा है हिमालयन रैकून। तो लाल पांडा को फायर फॉक्स या फिर हिमालयन रैकून भी कहते हैं। तो ये बात हो गई लाल पांडा की। उसके बाद हाल ही में स्टार्ट हुआ प्रोजेक्ट cheetah, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो आपको पता होगा कि इक्या सॉरी उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में चीता को विलुप्त घोषित कर दिया गया था और अब भारत सरकार ने भारत में चीताओं के पुनर्वास के लिए प्रोजेक्ट cheetah शुरू किया है। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा देखते हैं। प्रोजेक्ट cheetah भारत में चीता को पुनर्स्थापित करने के लिए एक राष्ट्रीय परियोजना है जिसे कि केंद्र सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है और इसमें राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण और मध्य प्रदेश सरकार मिलकर काम कर रही है। इसकी शुरुआत देखो तो प्रोजेक्ट cheetah के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 सितंबर उन्नीस सौ, सत्रह सितंबर 2022 को मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित कूनो राष्ट्रीय उद्यान में आठ चीतों को प्राकृतिक वास में छोड़ा था। तो ये वाला सीन शायद आपको याद हो। तो जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने नामीबिया से आठ चीते मंगवाकर मध्य प्रदेश के श्योपुर में स्थित कूनो राष्ट्रीय उद्यान में इन चीतों को छोड़ा था। और ये चीते कहाँ से लाए गए थे? नामीबिया से। और अगर हम लोग भारत में चीतों की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे के बीच में चीताओं को यहाँ से विलुप्त करार दिया था। ठीक है, बात बाकी अंतर्राष्ट्रीय चीता दिवस की बात करें तो ये चार दिसंबर को मनाया जाता है। दो हज़ार दस में पहली बार मनाया गया। बात बाकी ये जो चीते जो नामीबिया से लाए गए थे तो नामीबिया में आपको ध्यान रखना है कि चीतों की दुनिया की सबसे बड़ी आबादी पाई जाती है। किसमें? नामीबिया में। बात बाकी चीताओं के संदर्भ में एक फैक्ट और है कि चीता दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला भूमि स्तनपायी है। ठीक है, तो ये प्रोजेक्ट cheetah के संदर्भ में हो गया। तो इस तरीके से सभी वन्यजीव संरक्षण परियोजनाएँ आपने देखी, सारी चीजें जो एग्जाम में पूछी जा सकती थी उनको देखा। तो लगातार पूरी वीडियो को देखते रहिए और जुड़े रहिए। बाद बाकी इस वीडियो को अपने अन्य साथियों तक भी शेयर कीजिए ताकि बहुत ज़्यादा लोगों तक इस प्रोग्राम का लाभ पहुंच सके। तो ठीक है, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।